एक बार की बात है, एक छोटे से गाव में एक लड़का रहता था, जिसका नाम राम था। राम बच्पन से ही बहुत ही महनती और उत्साही था, वह हर काम को ध्यान से करता और किसी भी मुश्किल में हार नहीं मानता था। वह अपने लक्षियों को पूरा करने के लिए हमेशा तयार रहता था। राम का सपना था कि वह गाव से बाहर जाकर अपने परिवार को सुखी और सम्रिध जीवन दे सके। उसके परिवार में गरीबी थी, लेकिन उसने कभी हालातों को अपने दम पर हावी नहीं होने दिया। राम के लिए एक दिन बदलाव लाने का मौका आया, जब गाव में एक खेल का महुतसव आयोजित हुआ। उसमें भाग लेने का मौका मिला। राम को खेलना बहुत पसंद था और उसने उस खेल में भाग लेने का फैसला किया। खेल की तैयारी के लिए राम ने दिन रात महनत की। वह हर दिन उत्साहित और पूर्ण था। फोकस किया रहा। खेल के दिन उसने अपनी सभी क्षमताओं को प्रदर्शित किया और खेल में जीत हासिल की। उसकी महनत और उत्साह ने उसे विजई बना दिया। इस जीत ने राम में और भी एक नई उर्जा और संगर्श की भावना जगाई। उसने सोचा कि यह जीत सिर्फ एक शुरुआत है। उसके मन में अब और भी बड़े लक्षित है। राम ने अब अपनी पढ़ाई में भी नई उर्जा और महनत डाली। वह रोज रात को देड़ तक पढ़ाई करता था। उसकी महनत और लगन ने उसे बड़ी स्कॉलर्शिप प्राप्त करने में मदद की। उसकी महनत और संगर्श ने उसे अच्छे कॉलेज में उसने अच्छी नौकरी पाई और अपने परिवार को खुशहाली और सुख शान्ती दी। ये कहानी हमें सिखाती है कि महनत, उत्साह और संगर्श के बिना कोई भी बड़ा सपना हासिल नहीं हो सकता। जब हम अपनी महनत और उत्साह से किसी भी मुश्किल को पार करते हैं बेहतरीन रास्ता साबित होता है।